पाकिस्तान ने डेफिनेटली हिस्ट्री बुक्स में अपना फ्लैग और अपना जो नाम है ये डाल दिया है। आप अगर एनसाइक्लोपीडियाज के पेजेस देखोगे जहां पर लिखा है कि list of moon missions, यहाँ पे ऑब्वियसली आपको चंद्रयान थ्री, चंद्रयान टू, यूएसए के जो वेरियस मिशंस थे, यूएसएसआर के मिशंस, ये सब तो आपको मिलेंगे।
List of
अब इस सब में सुपार्को का भी नाम ऐड हो गया। मगर मैं आपको ये बता दूं, पाकिस्तान के लिए ये हिस्टोरिक है। पहली बार है पाकिस्तान मून पर एक सैटेलाइट भेज रहा है। Now again, जब मैं बोलता हूं ना सैटेलाइट, तो हमको समझना होगा कि ये बेसिकली है क्या।
Guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope you all are doing great. So आज की वीडियो है आप लोगों की रिक्वेस्ट पे। कुछ लोग चैनल पे रिक्वेस्ट कर रहे थे यार कि पाकिस्तान के moon mission पे रिएक्शन करने के लिए, एंड ये बहुत ही यूनिक लगा मुझे क्योंकि भाई पाकिस्तान जो है वो स्पेस के क्षेत्र में उतना ज़्यादा ग्रो नहीं कर पाया है। वीडियो देखना काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा कि पाकिस्तान ने अपना पहला moon mission है वो उसने लॉन्च कर दिया है। सो, मुझे काफ़ी ज़्यादा खुशी हुई है सुन के एंड मुझे काफ़ी अच्छा लगा कि हमारे पड़ोसी देश भी कोशिश में सफल हो रहे हैं एंड कहीं ना कहीं एक अच्छे जगह पे स्टैंड कर रहे हैं। सो, चलो देखते हैं वीडियो को एंड स्टार्ट करते हैं रिएक्शन एंड उसके बाद बात करेंगे कि कैसा लगा वीडियो। अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब का बटन क्लिक कर लीजिए। इसी तरह की और भी रिएक्शन वीडियोज़ अगर आप देखना चाहते हैं तो कमेंट में अपने फेवरेट वीडियो को रिक्वेस्ट करना ना भूलिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो एंड देखते हैं कि moon mission उनका किस तरह से लॉन्च हुआ और आगे आने वाले फ्यूचर में पाकिस्तान और क्या क्या कर सकता है, इस बारे में भी हमें इस वीडियो के थ्रू जानकारी मिल सकती है। So let's start the video.
Prashant Dhawan, Pakistan में देखिए बहुत लंबे समय से इच्छा थी कि जिस तरीके से इंडिया ने चंद्रयान वन, टू, थ्री लॉन्च कर दिया, लिटरली मून पर लैंडिंग कर दी, मून पर रोवर चला दिया, पाकिस्तान भी चाहता था कि ये लोग भी मून पर पहुंचे, चाहे जैसे भी पहुंचे। तो अब देखो चाइना के अंडर, चाइना के एक मिशन के अंडर पाकिस्तान ने अपनी जो ये छोटी सी सैटेलाइट है ये भी मून पर भेजने का बंदोबस्त कर दिया है। चाइना का मिशन लॉन्च हो चुका है, चैंग ई सिक्स इस वक्त मून की तरफ बढ़ रहा है।
क्या बात है, चैंग ई सिक्स,
नाउ ये मिशन सक्सेसफुल होगा नहीं होगा कुछ आने वाले दिनों में पता लग जाएगा हमको, मगर मैं आपको ये बता दूं पाकिस्तान के लिए ये हिस्टोरिक है। पहली बार है पाकिस्तान मून पर एक सैटेलाइट भेज रहा है। Now again, जब मैं बोलता हूं ना सैटेलाइट, तो हमको समझना होगा कि ये बेसिकली है क्या। और बाय the way यहाँ पे आप देख पाओगे ये ट्वीट है शहबाज शरीफ की, ये कह रहे हैं कि मैं कॉन्ग्रेचुलेट करता हूं पूरे पाकिस्तान नेशन को, हिस्टोरिक माइलस्टोन है पाकिस्तान का पहला lunar satellite in collaboration with China Chang'e mission.
सही बात है,
ना देखो, वैसे इसके नीचे एक बहुत अच्छी ट्वीट थी इस आदमी की, इसने लिखा था कि देखो पाकिस्तान के साइंटिस्ट कैसे दिखते हैं, क्या ये मजाक की बात है। मगर हमें यह भी समझना होगा कि पाकिस्तान बेसिकली मून पर भेज क्या रहा है, क्योंकि मून पर कुछ भेजना बहुत ही मुश्किल कार्य होता है, बहुत ही लिमिटेड कंट्रीज हैं जो खुद कुछ मून पर भेज सकती हैं। तो पाकिस्तान जो यहाँ पर क्लेम कर रहा है कि हिस्टोरिक माइलस्टोन और हमने भेज दी सैटेलाइट मून पर, ये सैटेलाइट के बारे में आपको जानना होगा। देखो ये है सैटेलाइट और इस सैटेलाइट का नाम है आई क्यूब क्यू। एक बहुत ही छोटी सैटेलाइट है, वजन है सैटेलाइट का सात के जी और अगेन देखो, अब मैं क्या बोलूँ कि ये सैटेलाइट पाकिस्तान के साइंटिस्ट ने बनाई है। I mean Pakistan claim कर रहा है कि सुपारको जो पाकिस्तान की स्पेस एजेंसी है, उसके अलावा जो चाइनीज स्पेस एजेंसी है, उन्होंने मिलकर ये सैटेलाइट तैयार करी है। वेल इन रियलिटी ये सैटेलाइट किट में आती है। लिटरली आप देखो पीछे यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस है चाइनीज़ में, ये पूरी किट में आती है। लिटरली लोग मार्केट से भी परचेज करते हैं, कुछ हज़ारों रुपए की भी मिल सकती है ये। हाँ, हो सकता है पाकिस्तान ने कुछ अपनी तरफ से एक छोटा सा डिवाइस यहाँ पर ऐड कर दिया हो, मगर ये लिटरली पूरी एक चाइनीज़ सैटेलाइट है, स्मॉल सैटेलाइट। आपको याद होगा कुछ महीने पहले आज़ादी सैट काफ़ी न्यूज़ में थी। इंडिया में जो हमारी फीमेल स्कूल स्टूडेंट्स हैं, इन्होंने आठ के जी की ये सैटेलाइट तैयार की थी। तो जो क्यूब सैट है ये काफ़ी बार देशों में स्टूडेंट्स, कॉलेज स्टूडेंट्स ये तैयार करते हैं। It is not something very remarkable. Now remarkable हो या ना हो, पाकिस्तान ने डेफिनेटली हिस्ट्री बुक्स में अपना फ्लैग और अपना जो नाम है ये डाल दिया है। आप अगर एनसाइक्लोपीडियाज के पेजेस देखोगे जहाँ पर लिखा है कि list of moon missions, यहाँ पे ऑब्वियसली आपको चंद्रयान थ्री, चंद्रयान टू, यूएसए के जो वेरियस मिशंस थे, यूएसएसआर के मिशंस, ये सब तो आपको मिलेंगे।
list of
अब इस सब में सुपारको का भी नाम ऐड हो गया है। ये अकेला मिशन है जहाँ पे सुपारको का नाम यहाँ पे ऐड हो रखा है। चांग ई सिक्स चाइना का मिशन। बेसिकली चाइना यहाँ पर अपना खुद का एक मून लैंडर लॉन्च कर रहा है और ये मून लैंडर जो करेगा ये काफ़ी इंप्रेसिव है।
और पाकिस्तान का झंडा भी वहां पे आ गया है।
जो चीज़ हम चंद्रयान फोर में करना चाहते हैं ना, चंद्रयान फोर में आपको पता होगा हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि लैंडर मून पर लैंड करेगा, मून पर से कोई सैंपल्स, पत्थर जो हैं ये इकट्ठे करेगा और फिर वापस भारत में लेके आएगा इसको। तो चाइना ऑलरेडी ये कर रहा है चांग सिक्स मिशन में।
हम्म।
इससे पहले भी चाइना इस टाइप का जो सैंपल रिटर्न मिशन है ये कंडक्ट कर चुका है।
वाव,
तो यहाँ पे आप देख पाओगे जो ये चांग ई सिक्स मिशन है जिसमें पाकिस्तान की जो ये सात किलो की जो आप किलो छोटी सैटेलाइट है वो भी इन्होंने डाल रखी है।
ये भी सक्सेसफुल होने वाला है मुझे लग रहा है।
इसमें मेन काम है लैंडर का। जो पाकिस्तान की सैटेलाइट है वो आराम से मून तक पहुंचते ही अलग हो जाएगी, फिर वो मून को ऑर्बिट करेगी। जो चाइना का लैंडर है मेन, ये लैंड करेगा और ये मून पर जो रॉक्स है, सैंपल्स है, ये इकट्ठे करके वापस चाइना में लेके आएगा। और ऐसा नहीं है कि China सिर्फ पाकिस्तान की सैटेलाइट मून पर पहुंचा रहा है, साथ में कुछ साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट्स है फ्रांस के, इटली के, यूरोपियन स्पेस एजेंसी के, वो भी चाइना अपने चांग ई सिक्स मिशन के अंडर मून पे लेके जाएगा।
ओ my God,
अब नाउ यहाँ पे अगर आपका एक क्वेश्चन ये है कि चाइना वाह यार क्या कमाल कर रहा है कि यूरोपियन कंट्रीज के जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं ये लेकर जाएगा मून पर।
बाप रे।
देखिए यूरोपियन स्पेस एजेंसी आज के समय इतना कुछ रिमार्केबल काम कर नहीं पा रही सैटेलाइट लॉन्चेस के मामले में। मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ, इसरो बहुत ही जल्द यूरोप का प्रोब थ्री, प्रोबा थ्री जो एक इनका मिशन है ये लॉन्च करने वाला है।
ओ
ये सितंबर दो हज़ार चौबीस में ये मिशन हम लॉन्च करेंगे। हम यहाँ पर P S L V XL rocket का यूज़ करने वाले हैं। उस टाइम भी आप देखोगे इंडिया काफ़ी न्यूज़ में रहेगा कि हम लोग यूरोप का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मिशन जिसमें ये सन को स्टडी करेंगे उसको लॉन्च करने वाले हैं। तो, तो चाइना मून इंडिया सन, कहने की बात यह है कि ये कोई बहुत ज़्यादा रिमार्केबल बात नहीं है कि चाइना यूरोपियन कंट्रीज़ के जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं ये लेके जा रहा है मून पर। अब लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपका ये आ सकता है कि पाकिस्तान का जो ये आई क्यूब क्यू है, ये क्यूब सैट छोटी सी सैटेलाइट, ये बेसिकली करेगी क्या?
अच्छा।
ये क्या बस पाकिस्तान का झंडा लगा हुआ है इस पर और बस ये चाइना के रॉकेट के ऊपर बस बैठ कर ये बस मून तक पहुंच जाएगी? वेल देखिए कुछ इसके ऑब्जेक्टिव्स भी हैं, जैसे कि ये अर्थ, मून और जो चाइना का जो ये लैंडर है इसकी इमेजेस खींचने की कोशिश करेगा।
आई क्यूब क्यू,
उसके अलावा देखिए ये भी बताया जा रहा है पाकिस्तान की तरफ से कि जो मून की मैग्नेटिक फील्ड का डेटा है वो भी एक्वायर करने की कोशिश करेंगे ना। इसको लेकर मुझे पता नहीं पाकिस्तान क्या कर पाएगा, क्या डेटा इकट्ठा करेंगे, सात केजी की क्यूब सैट में क्या इनके पास इंस्ट्रूमेंट्स होंगे जो यहाँ पर ये ज़्यादा रिसर्च कर पाएंगे।
वाह
मगर ये है कि तीन फोटोएं पाकिस्तान के पास आ जाएगी, धरती की, मून की और चाइना के लैंडर की। और इससे आप कह लीजिए एक कंट्री को एक फील गुड फैक्टर आता है, एक कंट्री को अच्छा लगता है कि हम कुछ कर रहे हैं।
वाह, अच्छी बात है ये तो। हाँ, एक प्राउड वाली फीलिंग भी आती है भाई इस बात से।
आपको याद होगा चंद्रयान थ्री को जब हमने फाइनली लैंड किया था कितना अच्छा लगा था। हालांकि पाकिस्तान उसके कंपैरिजन में बहुत कम कर रहा है, मगर उनके पर्सपेक्टिव से अगर मैं सोच कर देखूं तो एक कंट्री जो आईएमएफ के लोन के अंडर दबा हुआ है, इकोनॉमी ढंग से काम नहीं कर रही, जो इनका मोस्ट फेमस लीडर है इमरान खान वो जेल में है, लोगों को डेमोक्रेसी पे इतना भरोसा है नहीं, उस सब के बीच में कुछ अगर फोटोज आ जाती हैं, चाइना कॉन्ग्रेचुलेट कर देता है, इनका पीएम भी खुश नजर आता है, तो इससे लोगों को एक आप कह लीजिए फील गुड वाली एक एनर्जी आती है।
पूरे देश को अच्छा लगा था ये चीज़।
और अगर हम इंडियन पर्सपेक्टिव से देखें ये मिशन, तो जो चाइना कर रहा है वो इंस्पायरिंग है, ठीक है। जो चाइना ये लैंड करेगा मून पर, अगर करता है सक्सेसफुली, अगेन कुछ पता नहीं होता, फेल भी हो सकता है मिशन।
एंड और वहां से सैंपल लेके वापस आना, वापस आने का ये टेक्नोलॉजी।
अगर जो चाइना कर लेता है बिल्कुल इंस्पायरिंग होगा इंडिया के लिए, क्योंकि चंद्रयान फोर के अंडर हम यही करने का प्रयास करने वाले हैं। बाकी पाकिस्तान ने जो किया, देखिए कुछ इससे कुछ खास मिलेगा तो नहीं इनको। मेन फायदा तभी हो सकता है जब पाकिस्तान का यूथ इंस्पायर्ड फील करे, वो साइंस के प्रति ज़्यादा आप कह लीजिए इंटरेस्टेड फील करे, फंडामेंटलिज्म से दूर आए। पाकिस्तान में जो यंग लोग हैं वो देखें इस मिशन को और वो सोचें कि साइंस is so interesting. तो अगर वो सब हो पाता है तो ये सब करने का फायदा था, नहीं तो आप कह लीजिए बस एक फील गुड टाइप की एनर्जी आ जाएगी इस पूरे मिशन से।
ओके, तो वीडियो ख़त्म हो चुकी है। एंड मुझे तो ये भाई ये चीज़ काफ़ी अच्छी लगी कि चाइना ने उनका जो एक सैटेलाइट था वो उसको ले जाने के लिए है, मतलब उन्होंने उसको ले गए। एंड चाइना का ये वाला जो टेक्नोलॉजी था ये तो भाई बड़ा ही कमाल का है कि वहाँ से सैंपल वगैरह लेके वापस आने का। सो ये वाला चीज़ मैंने काफ़ी यूनिक सुना। एंड यहाँ पे इंडिया में जो है वो चंद्रयान फोर में वो चीज़ करने की कोशिश करेंगे। एंड लेकिन अभी चाइना स्टार्ट कर चुका है, तो भाई चाइना आगे है हमारे इंडिया से कहीं ना कहीं। एंड यहाँ पाकिस्तान ने भी अपनी कोशिश तो जारी रखी है ना भाई, कोशिश तो कर ही रहा है।
मुझे नहीं लगता कि इसमें ऐसे वो बोलने वाली कोई बात थी कि बहुत बड़ी कोई बात नहीं हुई है एंड बहुत बड़ा कोई मुद्दा नहीं है एंड ऑल दैट, ये चीज़ें नहीं बोलनी चाहिए। कहीं ना कहीं यूथ को इंस्पायर और करना चाहिए। वहाँ की जो पब्लिक है या वहाँ के जो साइंटिस्ट है उनको और ज़्यादा यूथ को अपने इंस्पायर करना चाहिए कि वो साइंस के प्रति, जैसे कि इन्होंने बताया वीडियो के अंदर कि साइंस के प्रति और थोड़ा जागरूक करें एंड कहीं ना कहीं वो भी काम आ सकता है एंड फ्यूचर में साइंटिस्ट जो है वो बहुत अच्छे निकल सकते हैं पाकिस्तान के तरफ से भी। तो भाई पढ़ाई पे और उनको अपने जो स्कूली पढ़ाई एंड ऑल दैट जो भी होता है उसमें उनको वो चीज़ें ऐड करनी होंगी, थोड़ा क्वालिटी ऐड करना होगा, थोड़ा और अच्छे से वो समझाना होगा बच्चों को, ताकि बच्चे पढ़ाई के क्षेत्र में आगे बढ़े, ना कि बाकी चीज़ों के क्षेत्र में जो भी वो मतलब और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं पाकिस्तान में, तो उनके क्षेत्रों में वो उतने ज़्यादा चीज़ों को ना देख के पढ़ाई में आगे बढ़े एंड कुछ अच्छा करें, साइंस साइंस के क्षेत्र में कुछ अच्छा करें। हम तो यही उम्मीद करेंगे पाकिस्तान से एंड हमको तो यही लगता है कि उसको ऐसे ही करना चाहिए। बाकी पाकिस्तान ने भी काफ़ी अच्छा एक कोशिश किया है, इसके लिए मैं पाकिस्तान की तारीफ़ करना चाहूँगी। मुझे काफ़ी खुशी हुई इस बात को जान के कि यार हमारा पड़ोसी देश एक जो कि काफ़ी ज़्यादा यू नो चर्चे में रहता है, वो कहीं ना कहीं एक अच्छे काम के लिए आज चर्चे में है एंड उन्होंने एक कोशिश करी है जो कि काबिल तारीफ़ है एंड चाइना के साथ मिलकर करी है। एंड इन फ्यूचर हो सकता है कि पाकिस्तान अपने से सैटेलाइट बना के एंड खुद से जाए स्पेस में। एंड आपको कैसा लगा ये वीडियो एंड इस बारे में आपकी क्या थिंकिंग है कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। मैं आप लोगों के कमेंट देखना चाहूँगी, मुझे काफ़ी खुशी होगी। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना भूले एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching my video, bye bye.